क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने फेस्बुक पर अपने किसी फ्रेंड या रिलेटिव के पापा, चाचा, दादा की डैड बॉडी वाली फोटो पर हसने वाली इमोजी सेंड कर दी और अब आप बहुत अदा एमबरेस फिल कर रहे होंगे कि ये मैंने क्या कर दिया, मेरा फ्रेंड क्या सोच रहा होगा तो अब आपको एमबरेस होने की कता ही जरूरत नहीं है, आज के वीडियो में हम फेस्बुक की स्टोरी से इमोजी रियक्शन्स रिमोजी करना सीखेंगे कई बार किसी राजनेतिक या धार्मिक व्यक्ति की फोटो, वीडियो या पोस्ट पर भी गलती से हसने वाली इमोजी या कोई गलत तरह की इमोजी सेंड हो जाती है जो की हमारे लिए परेशानी का सबब बन सकती है तो इन रियक्शन्स को रिमोजी किया जा सकता है आईए फेस्बुक एप पर चलते हैं फेस्बुक पर है हम किसी भी स्टोरी पर रियक्शन को रिमोजी करने के दो तरीके होते हैं एक छोटा एक बड़ा, पहले मैं आपको छोटा तरीका बता देता हूँ पहले हम किसी story पर react करते हैं देखे ये इनकी story है इसे हम open करते हैं यहाँ पर हम दो बार react कर देते हैं ठीक है अब हमें इसको remove करना है तो हम वापस story पर जाएंगे इसके बाद यहाँ उपर 3 dot को दबाएंगे और यहाँ कर देंगे undo sent reactions ठीक है इसे कर दीजे undo तो reaction हमारे remove हो गए है ओके दूसरा तरीका थोड़ा सा long है इसके लिए हम पहले react कर देते हैं देखिए यह हमने react कर दिया ठीक है अब हम story में से निकल गए है अब हमें लगा कि हमें react नहीं करना था तो इसके लिए हम क्या करेंगे और story यहाँ से हट गई है ठीक है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर profile icon को दबाएंगे upper right corner पर फिर जाएंगे settings पर इसके बाद आपको यहाँ दबाना है profile settings पर यहाँ आपका logo होगा आपकी profile photo होगी वहाँ पर दबाईए नीचे आ जाएए यहाँ पर आना है आपको activity log पर इसके बाद आपको इस जगे पर दबाना है जहां लिखा है story activity देखिए यह दो heart यहाँ पर दिखा रहा है हम यहाँ three dot को दबाएंगे इसके बाद कर देंगे remove reaction देखिए यह remove हो रहा है इसके बाद ऊपर यह three dot और फिर remove reaction देखिए इस तरीके से जो हमारे reaction ते वो remove हो गए है Facebook Reel को कैसे download करते हैं उसके लिए यह वाला वीडियो देखिएगा इस बटन को दबाखे subscribe कर ले Thank you so much